स्वागत है आपका Gulfam Musical Academy के एक और नए वीडियो में। अगर आप एक म्यूजिक स्टूडेंट हैं तो या तो आप सिंगिंग करते होंगे या कोई musical instrument बजाते होंगे। अगर आप सिंगिंग करते होंगे तो उसमें भी किसी musical instrument का यूज़ करते ही होंगे। तो यार ये जो musical instruments होते हैं बहुत अलग अलग टाइप्स के होते हैं, लेकिन क्या आपको पता है कि अगर इनको हमें category वाइज डिवाइड करना हो पूरे musical instruments को, तो कितनी कैटेगरीज बनेंगी, यानी कुल मिला के types of musical instruments कितने होते हैं। देखो यार, हमको प्रैक्टिकल चीज़ें तो पता होनी चाहिए, जो भी हम सीख रहे हैं बजा रहे हैं उसके बारे में हमको अपने हाथों से बजाने आना चाहिए, लेकिन उसका थ्योरी भी हमको जानना बहुत जरूरी है, क्योंकि थ्योरी किसी भी चीज़ का बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको musical instruments की थोड़ी सी थ्योरी बताने वाला हूँ। हम जो भी musical instruments देखते हैं या जो भी म्यूजिकल instrument बजाते हैं उसको आप ध्यान से अगर गौर करेंगे तो आपको समझ में आएगा कि वो सिर्फ तीन ही प्रकार से बजता है। एक होता है जिसमें हम हवा फूंक मार के अपने मुंह से फूंक मार के बजाते हैं। दूसरा होता है जिसको हम लोग पीट के किसी भी प्रकार से हाथ से या किसी स्टिक से पीट के बजाते हैं। तीसरा वाला होता है जिसमें एक लंबा सा स्ट्रिंग लगा होता है, तार लगा होता है, जिसको हम हल्का सा उसमें वाइब्रेशन करते हैं, उसको हिलाते डोलाते हैं, उस पर मारते हैं तो बजता है। आप कोई भी musical instrument देख लें वो इन्हीं तीन तरीकों से बजेगा। जो भी instrument आप जानते हैं आप उसको सोच के देखिए, इन्हीं तीनों में से किसी न किसी तरीके से बजता होगा। तो जितने भी musical instruments आज तक बने हैं उनको मेनली तीन कैटेगरीज में हम डिवाइड कर सकते हैं। पहला होता है wind instrument, जिसको हम लोग फूंक मार के बजाते हैं, जिसमें हमें मुंह से हवा देनी होती है, जैसे बांसुरी हो गया, शहनाई हो गया, ट्रम्पेट हो गया। ये सब जो musical instruments हैं उसमें जब तक हम फूंक नहीं मारेंगे तब तक कोई साउंड, कोई भी आवाज नहीं आएगा, तो इनको wind instruments कहा जाता है। दूसरा होता है percussion instruments, जिनको हम लोग पीट के बजाते हैं, जैसे तबला हो गया, तबले पे हम लोग अपने हाथ से पीटते हैं। ड्रम हो गया, ड्रम को हम लोग स्टिक से पीटते हैं। उसके बाद ढोल हो गया, कॉन्गो हो गया, पैड हो गया, जिसको हम लोग ऐसे ऐसे करके बजाते हैं। तो ऐसे ऐसे ढेर सारे instruments हैं जिसको हम लोग पीट के बजाते हैं। तो जिस भी डिवाइस को, जिस भी instrument को पीट के बजाया जाता है वो percussion instruments की category में आता है। तीसरी category होती स्ट्रिंग category, जिसमें एक लंबा सा तार लगा होता है, जैसे गिटार में तार लगा होता है, वायलिन होता है। जिस भी musical instrument को ऐसे वाइब्रेट करके, ऐसे करके या ऐसे करके बजाया जाता है वो सब स्ट्रिंग musical instrument category में आते हैं। तो कोई भी instrument हो, कोई भी बजाने वाला यंत्र हो, वो इन्हीं तीन category में आता है। पहला wind instrument, दूसरा percussion instruments, तीसरा स्ट्रिंग instrument. और ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। अगर आप कहीं क्लास व्लास करते हैं, कहीं क्लास करने जाते हैं या म्यूजिक की थ्योरी कहीं भी आपको बताना पड़ जाए या कहीं एग्जाम एग्जाम में, तो ये चीज़ आप बता सकते हैं कि musical instrument की तीन category होती है। और ये आपको क्लास सेवन्थ के आईसीएसई बोर्ड के साइंस की किताब में भी मिल जाएगा। एक चैप्टर है साउंड, साउंड में ये सारी चीज़ें अच्छे से मेंशन्ड है। म्यूजिक की थ्योरी साइंस में, साइंस म्यूजिक इंटरकनेक्टेड। तो अगर आपको ये category समझ में आई हो तो आप एक क्वेश्चन का जवाब कमेंट बॉक्स में लिखिए कि ये जो पियानो है, डिजिटल पियानो या जो हारमोनियम होता है, वो तीनों में से किस category में आएगा। अगर आपको ये सारी बातें अच्छे से समझ में आई होंगी तो आप इस क्वेश्चन का आंसर दे सकते हैं।